दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को 24 वोल्ट डीसी रिले बोर्ड के बारे में बताऊंगा। अगर आप फेरो में, इंडक्शन फर्नेस में, सीसीएम में, रोलिंग मिल में, पेलिंग मशीन में, बांडल मशीन में कहीं भी अगर आप काम करते हैं तो 24 वोल्ट डीसी रिले बोर्ड के बारे में आपको जानना ही पड़ेगा। इसका कंट्रोलिंग कनेक्शन किस तरह रहता है, काम किस तरह करता है, 24 वोल्ट डीसी रिले बोर्ड में हमारा फॉल्ट क्या-क्या आता है, सारा डिटेल्स के बारे में आपको जानना पड़ेगा। बांडल मशीन में और आपका पेलिंग मशीन में proximity sensor लगा हुआ रहता है, तो proximity sensor को कनेक्शन आपको किस तरह करना है, आपका काम किस तरह करता है proximity sensor, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा डिटेल्स में बताऊंगा और समझाऊंगा। और 24 वोल्ट डीसी रिले बोर्ड हम लोगों के इंडक्शन फर्नेस का जो PLC वाला पैनल आ रहा है उस पर भी कनेक्शन दिया हुआ रहता है। तो रिले बोर्ड हमारा ख़राब हो जाएगा तो आपको पता किस तरह चलेगा वो भी आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, practical experience technician Tapan YouTube channel में आपका स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं। 24 वोल्ट जो डीसी रिले बोर्ड है इसमें आपका साफ-साफ लिखा हुआ है हम पॉजिटिव है और इधर लिखा हुआ है कि हम नेगेटिव है। तो नेगेटिव वाला आपका क्या होता है, ज़्यादातर आपका जो कनेक्शन रहता है ये कॉमन बना दिया जाता है। जैसे रिले बोर्ड है, देखिएगा जो हम लोगों को फर्नेस पैनल है उस पर भी आपका जो इंडक्टोथर्म का या इलेक्ट्रोथर्म का पैनल है उस पर भी रिले बोर्ड को हम लोग कॉमन कर देते हैं और एक ऐसे ऐसे करके आपका कनेक्शन दे देते हैं। हम लोग कॉमन पॉइंट को एक दूसरे के साथ लूप कर देते हैं। तब क्या होगा, जब भी आपका ये पॉजिटिव वाला सप्लाई है ये जिस पर्पस के लिए काम के लिए हम लेके जाएंगे, ठीक है, डायरेक्ट एक ही वायर जाता है। चाहे आपका देखिएगा फर्नेस में आपका sensor है उस पर भी सिर्फ पॉजिटिव वाला ही आपका घूमेगा। अगर आपके पास पेलिंग मशीन है या आपका बंडल मशीन है उस पर किस तरह काम करेगा, जो ये वाला कनेक्शन मैं बनाया हूँ ये आपको देखने के लिए मिलेगा। और पॉजिटिव के लिए आपका सेपरेट सेपरेट वायर जाएगा। proximity sensor में हमारा क्या होता है, तीन गो वायर होता है। बहुत सा जो proximity sensor है आपका दो वायर का भी आता है, ठीक है, और तीन वायर का भी आता है और चार वायर का भी आता है। ये आपको ध्यान में रखना है। जब भी आप proximity sensor में काम कीजिएगा, वायर जो ऑलरेडी कनेक्शन किया हुआ है उसको खोलने से पहले आपको देख के खोलना है कि कौन किसका है।
अभी proximity sensor में एक होता है हमारा PNP, phase neutral phase, ठीक है। मतलब ये हमारा पॉजिटिव है, ये हमारा नेगेटिव है, ये हमारा पॉजिटिव है। तो PNP को हम लोग क्लियर जो जानते हैं उसको हम लोग पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव भी बोलते हैं। और एक होता है हमारा NPN, नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। लेकिन मैं जिस तरह आपको समझाऊंगा ये पॉजिटिव नेगेटिव से आपको उतना टेंशन नहीं लेना है, एकदम क्लियर क्लियर जो काम कीजिएगा उस टाइम आपको ध्यान में रखना है। जो हमारा ब्राउन कलर है, ब्राउन कलर में आपका हमेशा पॉजिटिव सप्लाई देना है। जो आपका ब्लू कलर है उसमें आपको नेगेटिव सप्लाई देना है। जैसे ये कॉमन वाला मैं आपको समझाया हूँ वही सप्लाई यहाँ पे देना है। और जो ब्लैक वाला है इसमें क्या होगा, जो आप इसमें पॉजिटिव सप्लाई दिए, जब आपका sensor proximity sensor काम करेगा उस टाइम इसमें फिर आपका रिटर्न जाएगा, ठीक है। तो रिटर्न जाएगा, PLC में सिग्नल मिलेगा, तभी आपका ठीक से काम करेगा। अगर कोई कारण से ये वायर और आपका ये वाला वायर पलटी करके लगा देते हैं तो आपका काम नहीं करेगा। और क्या होगा, proximity sensor आप 10 बार लगा लीजिए आपका ख़राब हो जाएगा। और जो हमारा NPN है वही जो मैं यहाँ पे आपको समझाया हूँ सेम टू सेम, आप नेगेटिव में एक सप्लाई देना है, जो ब्राउन वाला है ब्राउन वाला में आपको नेगेटिव देना है, और ब्लू वाला में पॉजिटिव देना है, और ब्लैक वाला में आपका रिटर्न जाएगा, ठीक है। अगर तीन वायर है तो कनेक्शन इसी तरह सेम टू सेम करना है। अगर चार वायर है तो उसका भी कनेक्शन अलग है, अगर दो वायर है तो उसका भी कनेक्शन अलग है। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक कनेक्शन के बारे में बता रहा हूँ। अभी इसके बाद आपको क्या ध्यान में रखना है, ध्यान में रखना है proximity sensor के ऊपर आपका साफ-साफ लिखा हुआ है, देखिएगा एट एम एम। इसका मतलब होता है दोस्तों, जो हमारा proximity sensor है यहाँ पर आपका एक लाइट लगा, मतलब लगा हुआ रहता है रेड कलर का, देखिएगा जब भी इसके आसपास मेटल आएगा तो वो सेंस करेगा। तो इसके लिए ये लाइट देखिएगा थोड़ा सा जलेगा, जलने के बाद फिर बंद भी हो जाता है। तो ये क्या होता है, वो sensor आपका काम करता है जब आपका कोई मेटल नज़दीक आता है तभी। तो उसका जो ये जो हमारा मेटल है इसका जो डिस्टेंस है, ठीक है, डिस्टेंस हमारा कितना है आठ एम एम। इसीलिए साफ साफ लिखा हुआ है sensor के ऊपर के मैं आठ एम एम तक ही काम करूंगा। अगर आप बारह एम एम बीस एम एम कर दीजिएगा तो थोड़ी काम करेगा, नहीं काम करेगा।
अगर मान लीजिएगा आठ एम एम से आप थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे अगर मान लीजिए आठ एम एम है उसको आपको छः एम एम करना है या चार एम एम करना है तो आप कर सकते हैं। आठ एम एम तक लास्ट है। इसके लिए जो लाइट लगा हुआ रहता है रेड कलर का, उसके ऊपर में एक स्क्रू दिया हुआ रहता है, उसको घुमा कर आप एडजस्ट कर सकते हैं कि आप छः एम एम में ले रहे हैं या आठ एम एम में ले रहे हैं। ये भी आपको सेटिंग के ऊपर डिपेंड करता है और इसी तरह आपको सेट करना पड़ेगा एक proximity sensor को। इसके बाद हमारा मेन इंपॉर्टेंट क्या होता है, छः वोल्ट से लेके छत्तीस वोल्ट भी डीसी लिखा हुआ रहता है। तो अगर आपका छः से लेकर छत्तीस वोल्ट भी डीसी लिखा हुआ है तो आपको डीसीए देना है, क्योंकि दोस्तों जो हमारा proximity sensor है ये हमारा एसी का भी आता है और आपका डीसी का भी आता है। ये बात को आपको याद में रखना है। जहाँ पे आपका डीसी का यूज होगा तो आपको डीसी देना है, जहाँ पे आपका एसी सप्लाई का ज़रूरत होगा वहाँ एसी सप्लाई देना है। और जब आप proximity sensor लेकर आइएगा उसके ऊपर ये वाला लिखा देख लीजिएगा। अगर ये एसी वाला होगा तो उस टाइम छः से छत्तीस वोल्ट एसी आपका क्लीन लिखा हुआ रहता है। तो इस ये भी आपको देख के ही काम करना है। जहाँ पे आपका मान लीजिए कि दोनों sensor तो देखने में एक ही रहता है, सब चीज़ आपका एक ही रहेगा, कुछ अलग नहीं रहता है, सिर्फ यहीं पे अंतर आ जाता है। जहाँ पे आपका डीसी का ज़रूरत है वहाँ पे एसी ठोस दीजिएगा, और जहाँ पे एसी का ज़रूरत है वहाँ डीसी ठोस दीजिएगा। तो आपका ये जो proximity sensor है काम एक बार करेगा, उसके बाद दोबारा वो ख़राब हो जाएगा, तीसरा बार वो काम नहीं करेगा। बहुत सा फ्रेंड हमको यही बात बोला है कि जो proximity sensor है ये हम लोगों को बार बार ख़राब हो जा रहा है। लाया, लाने के बाद जैसे स्टोर से लेकर आया, लगाया, फिटिंग किया, एक बार चला, उसके बाद फिर ख़राब। जब ये जो हम चीज़ आपको बोले हैं चेक करने के लिए, ये जितना सारा चीज़ है जब चेक किया गया तो इसी में से जितना सारा मैं फॉल्ट बता रहा हूँ हर जगह इसी टाइप का फॉल्ट मिला। और जो फॉल्ट मिलता है उसी के ऊपर मैं वीडियो बना कर आप लोगों को समझाता हूँ कि आप लोग जब proximity sensor लेके काम कीजिएगा तो आपको कुछ दिक्कत ना हो, और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूँ। अभी दोस्तों एक और चीज़ ध्यान में रखना है, जो हमारा ब्राउन वाला वायर है ये हमारा पॉजिटिव है, और जो नेगेटिव है, नेगेटिव में आपका कोई फ्यूज वगैरह लगा हुआ नहीं रहता है। तो ये जो ब्राउन वाला वायर है यहाँ पे आपका 0.50 एम्पियर, उसके बाद 0.75 एम्पियर और लास्ट में 2 एम्पियर तक फ्यूज लगा हुआ रहता है। कहाँ पे? जहाँ पे ये कनेक्टर रहेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं सी कनेक्टर, ठीक है, उसके अंदर में ये फ्यूज आपका लगा हुआ रहेगा, ऐसा लंबा जैसा होगा, ठीक है।
इसके बीच में पतला वायर दिया हुआ रहता है, मतलब जिस हिसाब से आपका ज़रूरत है, अगर दो एम्पियर का ज़रूरत है दो एम्पियर का लगा रहेगा, अगर zero point five zero ampere का ज़रूरत है तो zero point five zero ampere का लगा हुआ रहेगा। तो इस फ्यूज को हम लोग ग्लास फ्यूज बोलते हैं और ये आपको पॉजिटिव साइड में ही मिलेगा। इन कुछ कुछ चीज़ जो है आपको बहुत बढ़िया से ध्यान में रखना पड़ेगा, जैसे हमारा कोई भी वायर आपका बॉडी नहीं होना चाहिए, ठीक है, और पॉजिटिव और नेगेटिव का जो सप्लाई है वो भी आपका प्रॉपर आना चाहिए। जो हम लोग सीसीएम या फर्निस में काम करते हैं, यहाँ का फॉल्ट के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। जहाँ पे आपका एसबीओ ऑपरेटर रहता है, इसके पास आपका पुश बटन रहता है या आपका टच पैड रहता है, ठीक है। तो जब हम यहाँ पे टच करेंगे तो हमारा यहाँ पे क्या होगा, ये जो एनओ पॉइंट है ये एनसी बनेगा। एनसी बनने के बाद PLC में क्या होता है, आपका मॉड्यूल लगा हुआ रहता है, ये मॉड्यूल में सिग्नल आएगा। मॉड्यूल जब आपका काम करेगा तब आपका आएगा रिले बोर्ड में। रिले बोर्ड में किसमें आएगा, ए वन में आएगा। तो ये दोस्तों क्या होता है, जो हमारा रिले बोर्ड है, तो जो फर्निस पैनल और आपका सीसीएम है, इसका जो काला काला रिले लगा हुआ रहता है, इसीलिए आपको इसका अंदर तक दिखाई नहीं देता है। जब इसको तोड़ के देखिएगा तो एक देखिएगा एनओ रहता है, एक आपका एनसी रहता है, ठीक है। और ये एनओ एनसी उसके अंदर में काम करता है। किस तरह, जिस तरह आप सिग्नल भेजिएगा उसी तरह आपका काम करेगा, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, जैसे यहाँ से हमको चाहे पुशर चले, रिसीवर चले या स्टेनर चले, 24 वोल्ट हमारा पावर पैक में सप्लाई जाएगा तभी आपका काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो यहाँ से हमारा क्या होता है कि एक सप्लाई दिया हुआ रहता है। तो जब आप इसको दबाइएगा तो ये कॉयल आपका ऑपरेट होगा। ऑपरेट होने के बाद जो ये एनओ पॉइंट है ये हमारा एनसी होगा। एनसी होने के बाद यहाँ पे मान लीजिएगा आपका सोलेनाइड वाल्व लगा हुआ है, ठीक है। तो सोलेनाइड वाल्व में सप्लाई आएगा, कितना वोल्टेज आएगा आपका 24 वोल्ट डीसी आएगा, ठीक है। और जो कॉमन पॉइंट है यहाँ से आपका दिया हुआ रहेगा, ये हमारा ए टू, ये हमारा नेगेटिव है और ये हमारा पॉजिटिव है, ठीक है। लेकिन डीसी में जो पॉजिटिव है, पॉजिटिव में पॉजिटिव लगाना है और नेगेटिव में आपको नेगेटिव लगाना है, तभी आपका क्या होगा, प्रॉपर काम करेगा। कभी कल क्या होता है PLC में, ये जो सोलेनाइड वाल्व है इसके ऊपर एक पीला कलर का लाइट लगा हुआ रहता है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव अगर आप गलत लगाइएगा तो वो लाइट आपका नहीं जलेगा, ऐसा भी होता है। मैं जो आपको बता रहा हूँ आप प्रैक्टिकल में करके देखिएगा, मैं जिस तरह बता रहा हूँ सेम टू सेम कोई कोई पैनल में होगा, कोई कोई पैनल में नहीं होता है।
तो यहाँ पे हमारा 24 वोल्ट सप्लाई आया। कोई कारण से आपका ये जो रिले है ख़राब हो गया। ख़राब हो गया मतलब क्या, पूरी तरह से ख़राब नहीं हुआ। जब आप यहाँ पे दबा रहे हैं पुश बटन को या टच पैड को टच कर रहे हैं तो यहाँ पे आपका रिले में सप्लाई आ रहा है। आने के बाद ये भी एनओ वाला जो है एनसी हो रहा है, यहाँ तक पहुँच रहा है। जब आप मल्टीमीटर में चेक कर रहे हैं तब आपका 23 वोल्ट डीसी मिल रहा है, ठीक है। एक बार 23 वोल्ट आ रहा है, एक बार 23.5 आ रहा है, ठीक है। अब आप फॉल्ट क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, जैसे मैं एक एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ पुशर पुशर आपका ये टच पैड को बार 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 खोचा खोची कर रहे हैं तो एक बार चल रहा है, या चार बार दबा रहे हैं, या कोई वेल्डिंग रॉड से इसे ठोक ठोक के चला रहे हैं तो चल रहा है, लेकिन जो प्रॉपर एकदम क्लीन चलना चाहिए उस उस तरह आपका बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। तो दोस्तों जब आपका मल्टीमीटर में वोल्टेज चेक किए तब आपका 23.5 आ रहा था, इसीलिए आपका प्रॉपर काम नहीं कर रहा था। क्या हुआ था, जब हम तोड़ के इसके अंदर देखे तो देखे जो ये एनओ पॉइंट है, इसका जो ये वाला पॉइंट है इसके यहाँ पे पूरा काला हो गया है, इसीलिए टच तो हो रहा है लेकिन ठीक से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, और वोल्टेज कैपेसिटी जो थोड़ा सा कम है इसीलिए यहाँ तक प्रॉपर वोल्टेज नहीं आ रहा 24 वोल्ट। अगर इस टाइप का आपका फॉल्ट है तो आपको भी मैं जिस तरह समझाया हूँ सेम टू सेम आपको चेक करना है। और यहाँ पे आपका जो मान लीजिए कि ये 24 वोल्ट से आपका जो चीज़ चल रहा है, यहाँ पर भी आपको प्रॉपर 24 वोल्ट डीसी एकदम आएगा, तभी आपका ठीक से काम करेगा। थोड़ा सा भी वोल्टेज कम होगा तो काम नहीं करेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर आज इस वीडियो में आपको कुछ भी डाउट है या आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो हमको ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।